दोस्तों आप सभी ने भागवान शृप के अपमान वाली घटना तो सुने ही होगी जहां देवी सती की पिता राजा दक्ष ने एक यग्य के आविजन किया था इस यग्य में उन्होंने सभी देवी देपता को बुलाया परन्तु भगवान शिप को उन्होंने नहीं बुलाया अपने पती का अपमान का बोध होने के कारण देवी सती उस यग्य में कूद जाती है और अपने प्रानों का त्याग कर देती है दोस्तों आपको जानकर या आश्चरी होगा कि आज भी वो जगह हमारे भारत में मौजूद है जहां पड़िये सारी घटनाई घटी थी आज भी वो जगह मौजूद है जहां भगवान शिब ने राजा दक्ष का सिर काटा था आज भी वो यग्यकुंड मौजूद है जहां देवी सती ने आत्म दहा किया था दोस्तों इन जगहों को जब आप देखेंगे तो आप आज चरी चकित हो जाएंगे कि आज तक हमें ये जगह क्यों नहीं देखी थी नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है अधगो टीम इंडिया यूटूब चैनल में वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दिजेगा तो चलिए इस वीडियो के शुरुवात कर लेते हैं हडीदवार से लगभग चार किलोमेटर दूर एक बहुत पुराना मंदिर है जिसे दक्षेश्वर मंदिर के नाम से जाना जाता है इस मंदिर का अंदर्मान 1810 में रामी धनकौर ने करवाय था और 1962 में इसका पुरह अंदर्मान किया गया मंदिर तो बाद में बना लेकिन ये जगा पहले से ही यहां पर मौजूद थी मंदिर की बीच में शेवलिंग विराजित है ये मंदिर भगवान शीप जीं के भक्तों के लिए भक्ती और आस्था की एक पवित्र जगा है भगवान श्रीप का ये मंदिर देवी सती के पिता राजा दक्ष प्रजापती के नाम पर रखा गया है इस मंदर में भगवान विष्णों के पाउं के निसान बने हैं जिने देखने के लिए मंदर में हमिज़ा सरधानु का ताता लगा रहता है मंदिर का पड़ी सर काफी बड़ा है जिसमें शेर की बड़ी बड़ी दो प्रतिमा इस्थित है जो कि मंदिर में आने वाले सरधालों को स्वागत करती ही प्रतित होती है मंदिर के मुख्य गर्ग गृहे में भागवान शिपजी के वाहन नंदि महराज विराजमान है कथाओं के अनुसार राजा दक्ष द्वारा भागवान शिपग का अपमान सती सह नहीं पाई और यगी के अगनी में कूद कर अपने प्रान त्यांग दिये माना जाता है जब ये बात महादिप को पता चली तो उन्होंनी गुस्ते से दक्ष का शिर कार दिया देखताओं के नुरूत पर भागवान शिप ने राजा दक्ष को जीवन दान दिया और उसकर बकरी का सिर लगा दिया राजा दक्ष को अपनी गल्दी का हैसास हुआ और उन्होंने भागवान शिप से चमा मागी तब भागवान शिप ने घोशना की कि हर साथ सावन के महने में भागवान शिप यहाँ पर निवास करेंगे यही कारण है कि सावन के महीने में यहां भगतों की जादा भेर उमरती है दुनिया के सारी मंदर में शिपजी के शिलिंग की रूप में पूजा की जाती है यहीं पर एक ऐसा मंदर है जहां भागवान शंकर के साथ साथ राजा दक्ष की धर की रूप में पूजा की जाती है सावन के महिने में जो कोई भी यहां जलावी से करता है उसकी सारी मनुकामनाई पूरी हो जाती है इस मंदर में आपको एक गढ़्धा दिखेगा यह कोई आम गढ़्धा नहीं है बलकि यह वही हवन कुण है जिसमें देवी सेटी ने कूद कर अपने प्राणों का बलगान किया था दोस्तों जब आप उत्र खान आए तो इस मंदर के द्रिशन करना मद भोड़ीगा यहां दखाने का पूरा पता हमने आप सभी के लिए वीडियो के डिस्क्रोशन बॉक्स से में मेंशन कर दिया है मैं हूँ आपका दोस प्रदीर जदे मिलता हूँ आप सभी साथ एक नई खाया लगीगा